So hello everyone, Har Har Mahadev, Radhe Radhe guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेकर आ गई हूँ वर्गोस के लिए अक्टूबर मंथ कैसा रहेगा, मींस kanya rashi जिनकी है उनके लिए अक्टूबर मंथ कैसा रहेगा। ओके, सो स्टार्ट कर लेते हैं ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आपका रीडिंग को। सो, अगर आप न्यू हो चैनल पे तो गाइस लाइक कर दो इस रीडिंग को एंड सब्सक्राइब कर लो चैनल को। ओके, एंड अगर आप फैमिली और फ्रेंड्स को शेयर करना चाहते हो, वो भी ऐसे सुनते हैं, ठीक है, तो उनको शेयर कर सकते हो, ठीक है। एंड kanya rashi वालों के लिए कैसा रहेगा ये अक्टूबर मंथ, आपके लिए क्या एडवाइस है यहाँ से ये देखेंगे हम। ओके, ऑल्सो गाइज अगर आप लोग पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, आप पर्सनल रीडिंग बुक करवा सकते हो मुझसे। ओके, इंस्टाग्राम के थ्रू, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या अबाउट सेक्शन से भी आप देख सकते हो। सो, यहाँ पे आपके लिए जो एनर्जीज आई हैं, time to give rather than take, I think ये Aries के लिए भी एनर्जीज आई थी। Yes, it's time to take action. Okay, and last है यहाँ पे win win outcome is forecast. Oh my god, it's like ये वाला, ये वाला गाइज आ चुके, तीनों ही कार्ड्स आ चुके हैं अलग अलग रीडिंग्स में। So bottom of the deck, your hard work is paying off. So guys आपके लिए एडवाइस है ये। ऑल्सो आप हैप्पी भी हो जाइए इसको देख कर कि आपका हार्ड वर्क पे ऑफ होता हुआ दिखेगा आपको, ठीक है। इस अक्टूबर मंथ में आपने जो भी हार्ड वर्क किया है, अभी तक आपने काम कर रहे हो किसी प्रोजेक्ट पे, सो, इस मंथ में वो काम से आपको आ, कुछ मिलता हुआ दिख रहा है, आप फ्रूटफुल रिजल्ट्स से रिसीव करते हुए दिख रहे हो मुझे यहाँ पे। Your hard work is paying off. Okay, new moon in Capricorn है यहाँ पे। Capricorn साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, मकर राशि। ओके, सो ऑल्सो अपने sun moon rising and north node में जो जो भी आपके ग्रह आते हैं या फिर आपके प्लैनेट्स हैं जो उन सब चीज़ों में, सो उसको आप देख सकते हो, ठीक है। सभी की राशियां गाइस आपको मिल जाएंगी, मतलब मैं डाल रही हूँ अभी चार राशि में डाल चुकी हूँ, पांच, ठीक है। सो आप देख सकते हो उनको भी पहले। So at time to give rather than take. So आपको कहा जा रहा है गाइज ये टाइम है आपको देने का, ना कि लेने का। कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं कि आपने बहुत लिया है, लोगों का प्यार हो सकता है, कहीं ना कहीं से मनी रिसीव कर रहे हो आप बहुत टाइम से, ओके, बट आप किसी को दे नहीं रहे हो। सो, कुछ ना कुछ यहाँ पे है। ओके, सो आपको कहा जा रहा है इस टाइम आपको या तो लव देने की ज़रूरत है या आपको हेल्पिंग हैंड अपना देने की ज़रूरत है लोगों को, आ, किसी ना किसी के हेल्प करने की ज़रूरत है, चाहे वो मनी के थ्रू हो, चाहे वो आपके लव के थ्रू हो, आपके केयर के थ्रू हो, आपके कंपैशन के थ्रू हो। ओके, सो किसी भी चीज़ के थ्रू आप कर सकते हो। ओके, It's time to take action. So आपको कहा जा रहा है आपके लिए टाइम है एक्शन लेने का। इस टाइम में आप कोई अगर काम कर रहे हो या करना चाहते हो, सोच रहे हो, रोक रखे हो काम को, ठीक है, प्रोजेक्ट्स पे काम करना चाहते हो, so it's time to take action. October month आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एक्शन लेने के लिए आपको बोला जा रहा है इस मंथ में। Okay, a win win outcome is forecasted. So आप अगर काम करते हुए दिख रहे हो यहाँ पे, अगर आप करोगे उन सब चीज़ों के ऊपर काम, सो विन विन आउटकम आपके लिए फोरकास्ट होते हुए दिख रही है। ओके, सो VIRGO साइन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। kanya rashi, Aries मीन्स मेष राशि भी इंपॉर्टेंट हो सकती है, ऑल्सो तुला राशि भी इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए। सो गाइस आपसे जो भी मैच कर रही है आप देख सकते हो, ठीक है। ऑल्सो अगर आपका मून साइन ही यहाँ पे आ, kanya rashi है तो आप उसको देख सकते हो। ऑफ कोर्स आपके लिए VIRGO साइन आ भी चुका है। सबसे पहला कार्ड ही आया था time to give rather than take. Okay, so मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके लिए आ, kanya rashi इस मंथ में बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज हो गया है ये आपके लिए। ओके, क्योंकि आपकी ही राशि के लिए ये मैसेज है। सो, आप बहुत ब्यूटीफुल हो ऑल्सो गाइस, मुझे यहाँ पे ये भी एनर्जीज दिख रही हैं। सो, यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड दिख रहा है, death. Okay, so guys also it's a general reading, जितनी भी आपसे मैच हो उतनी ही लीजिएगा, बाकी मैसेजेस को जाने दीजिएगा। Okay, so father of wands, oh my god, okay, six of swords. Okay guys, ऐसा क्या है कर्क राशि वालों के साथ आपकी आधी यहाँ से तो तीनों कार्ड वहां पे आ चुके हैं। एट ऑफ वॉन्ड्स, ओके ये नहीं है, okay it's okay. Okay, the world card is here. Okay, यहाँ पे है four of cups. Okay, father of cups. Okay, the empress, emperor, sorry, emperor card is here. Also bottom of the deck is the lovers. So guys ये मंथ है लव लाइफ से रिलेटेड। ओके, आपकी आ, kanya rashi, आप चाहे मैरिड हो चाहे अनमैरिड हो, अगर आप रिलेशनशिप में हो चाहे सिंगल हो, आपकी लाइफ में कोई ना कोई पर्सन आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। लव लाइफ में लवर्स की एनर्जीज है यहाँ पे। ओके, आप अगर सिंगल हो तो आपको कोई ऐसे पर्सन मिलने वाले हैं, चाहे जो आपसे कंपैटिबल हो। अगर आप मैरिड हो या फिर रिलेशनशिप में हो तो आपको कहा जाए आपके और आपके पर्सन के बीच में बहुत अच्छा रिश्ता दिख रहा है इस मंथ में। ओके, ऑल्सो जेमिनाई राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। ये भी मुझे एनर्जीज दिख रही है कि आपके पास ऑप्शंस आ सकती है रिश्तों में, ठीक है। दो हो सकते हैं, चार लोग हो सकते हैं, ऑप्शंस भी यहाँ पे दिख रही हैं, आपको उनमें से चूज़ करना पड़ेगा कि कौन से पर्सन आपको चाहिए। प्रपोजल्स आपकी तरफ आ रखे हैं बहुत ज़्यादा, चाहे शादी के लिए है, चाहे जी एफ बी एफ वाले ऐसे रिलेशनशिप्स के लिए है। ओके, सो अक्टूबर मंथ आपके लिए बहुत स्पेशल रहने वाला है लव लाइफ से रिलेटेड, एंड ऑल्सो आपकी लाइफ में अगर आप मैरिड हो तो भी। ओके, करियर लाइफ गाइस बहुत अच्छी दिख रही है। यहाँ पे एम्परर भी आ चुका है, यहाँ पे दो किंग्स भी हैं, king of wands and king of cups. Okay, so आप अपने काम पे पूरा फोकस करते हुए दिख रहे हो। वैसे इस मंथ में कोई भी मनी इश्यूज नहीं मुझे यहाँ पे दिख रहे हैं। मनी वाइज बहुत अच्छा ये मंथ जाने वाला है आपका October month. Also festive season भी है तो बहुत अच्छा, लाइक मुझे लग रहा है कि बहुत अच्छी एनर्जीज हैं आपके लिए। वैसे इस बार नवंबर बन गया है गाइस, ठीक है, फेस्टिव सीजन, क्योंकि यहाँ पे मुझे लग रहा है yes I think yes I think Diwali October में ही आ रही है, ठीक है। सो गाइस यहाँ पे आपके लिए डेथ कार्ड है। ट्रांसफॉर्मेशन चेंज आप एडमिट करते हुए देखोगे, लाइक आपकी लाइफ में चेंज आता हुआ दिख रहा है। आ, बहुत फास्ट वे में भी ये चेंज हो सकता है कि आप पेज की सिचुएशन में थे, एकदम से आप किंग बन गए हो, ठीक है। सो वर्गोस बहुत अच्छी एनर्जीज हैं। ऑल्सो अगर आप कहीं ट्रैवल करना चाहते हो, फॉरेन जाना चाहते हो, तो गाइज वो भी यहाँ पे एनर्जीज दिख रही हैं। मिडल एनर्जीज क्या थी आपके लिए वो नहीं देखी हमने। थ्री ऑफ वॉन्ड्स ही आ चुका है गाइज, कर्क राशि वालों की तरह ही। सो, यहाँ पे आपके लिए एनर्जीज हैं कि आप अपनी लाइफ में वेटिंग पीरियड को पीछे छोड़कर आगे बढ़ रहे हो। वेट वेट करना नहीं चाहते आप किसी चीज़ के लिए। अब जो हो रहा है, जो मिल रहा है आपको, उसके लिए आप बहुत ज़्यादा हैप्पी हो। आपको है कि यस जो भी है मेरी लाइफ में हो रहा है, I am happy with this. Okay, also emperor Aries राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। चेंज आ रहा है आपकी लाइफ में। ओके, कोई ना कोई आपके फादर फिगर इस मंथ में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके लिए, फादर फिगर। अगर आपको रेस्ट ऑफ द ईयर 2023 की रीडिंग्स देखनी है गाइस, तो आप प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर सकते हो, अपने sun moon rising and north node के थ्रू वो भी देख सकते हो, अक्टूबर मंथ की भी देख सकते हो। ओके रीडिंग्स। अगर आप लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो, वहाँ पे बहुत सारी बातचीत होते हुए दिख रही है आप दोनों में, ठीक है। गप्पे छप्पे हो रहे, मतलब जैसे होता है ना गप्पे लड़ रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा गॉसिपिंग हो रही है यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे आपको अगर आप बिजनेसमैन हो तो आपकी तरफ बहुत सारे क्लाइंट्स भी आ रहे हैं, ठीक है, खींचे चल रहे आ रहे हैं वो आपकी तरफ, आपके क्लाइंट्स आपकी तरफ आ रहे हैं। ऑफ कोर्स वो मनी की मनी भी आपकी तरफ खींची चली आ रही है इसके थ्रू, ठीक है। सो ऑल्सो ट्रैवलिंग के यहाँ पे चांसेस हैं। आप अपनी हाईएस्ट पोटेंशियल्स पे हो इस मंथ में। अक्टूबर मंथ अच्छा दिख रहा है गाइस आपके लिए। सो लॉर्ड कृष्णा आपको क्या गाइड करना चाहते हैं tarot के थ्रू? तो यही एनर्जीज थी मुझे यहाँ पे दिख रही। ऑल्सो आप बहुत सारे साइकिल्स भी कंप्लीट करके आगे बढ़ रहे हो, कोई न्यू साइकिल आपका स्टार्ट होने वाला है। कहीं ना कहीं आप जैसे होता है ना ट्रांसफ़र हो गया, वो न्यू साइकिल हो चुका है आपका, ठीक है। एक कहीं आप वन ईयर कहीं रहे, अब आपको वन ईयर नेक्स्ट कहीं और रहना है, ठीक है। आपको नोटिस मिल गया या फिर वो, so the end, oh my god guys, कुछ चीज़ें आप ख़त्म करके आगे बढ़ रहे हो। ट्रांसफॉर्मेशन, डेथ कार्ड यही शो करता है। कुछ लोग, कुछ चीज़ें आप पीछे छोड़ रहे हो, वो लोग आपसे अलग हो रहे हैं एंड आप आगे बढ़ रहे हो। द एंड है यहाँ पे। Everything has to end someday, be prepared, preparations will bring desired results. Prepared रहो कि कुछ चीज़ें आपकी लाइफ से जाने वाली हैं, ख़त्म होने वाली हैं, सो प्रिपेयर्ड रखो अपने आप को, ओके। ऑल्सो आपको कहा जा रहा है आप प्रिपरेशन करो अगर आपको डिज़ायर्ड रिजल्ट्स चाहिए इनके थ्रू, ओके। सो ऑल्सो यहाँ पे है change of place. Oh my god, oh my god guys, मैंने यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन सॉरी ट्रांसफ़र की बात की है कि आप कहीं एक प्लेस पे रह रहे थे, अब आपको एक साल और कहीं और जॉब करनी है, सो वहाँ जा रहे हो आप, ट्रांसफ़र हो रहे हो, ठीक है, कहीं ना कहीं से। ओ wow, so change of place. Lord Krishna ji के कार्ड्स ना फुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन दे देते हैं, ठीक है गाइज, आपको क्या करना है क्या नहीं। So continue the journey of life as it comes, embrace the changes, specially change of place. आप फॉरेन जाने का अगर ट्राई करो तो वो भी हो सकता है, ओके, फॉरेन भी जा सकते हो आने वाले टाइम में आप लोगों के। So guys change of the place हो रही है आपके लिए, एंड हो रहा है कहीं ना कहीं से। ऑफकोर्स आपकी मैरिज भी हो सकती है, ओके, कहीं ना कहीं आप अपने मम्मा पापा के घर से ऑफकोर्स अपने पर्सन के घर जा रहे हो, सो वो भी ये शो कर रहे हैं, ठीक है। सो एंड हो रहा है कुछ सिचुएशंस का एंड कुछ नई चीज़ें स्टार्ट हो रही हैं आपकी लाइफ में, ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है, चेंज आ रहा है, डेथ हो रही है कुछ चीज़ों की, ठीक है। सो गाइज अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए मुझे डीएम कर सकते हो आप लोग इंस्टाग्राम पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है guys, okay. And about section से भी आप इंस्टाग्राम का लिंक देख सकते हो, वहाँ से आप सीधा इंस्टाग्राम पे पहुँच जाओगे, ओके। सो अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे, बाय।